हे गाइस, मेरा नाम है शशांक और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं माउंट एवरेस्ट पे। तो माउंट एवरेस्ट की जो नई हाइट है वो डिक्लेयर कर दी गई है, ठीक है। चाइना और नेपाल दोनों ने मिलके ही जो है इस सर्वे को जो है बेसिकली कंडक्ट किया हुआ है और इसकी न्यू हाइट जो है वो 8848.86 मीटर है। पहले 8848 थी, ठीक है ना, अब 0.86 मीटर जो है इसको और जो है ये बढ़ गई है। तो अब डिस्कस करते हैं इस टॉपिक को। तो ये देखो, ये आर्टिकल इकोनॉमिक्स टाइप का, new height of Mount Everest 8848.86 metres, Nepal China jointly survey. तो जॉइंटली यहाँ पे सर्वे किया है नेपाल और चाइना की सरकार ने, ठीक है ना। और यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ट्यूसडे को जो है इसको अनाउंस कर दिया गया है। हमेशा की तरह एक क्वेश्चन है कि माउंट किलिमंजारो जो है ये हाईएस्ट माउंटेन पीक जो है कहाँ की है? तो माउंटेन माउंट जो किलिमंजारो है वो कहाँ पे आपको देखने को मिलने वाला है? Australia, Africa, North America, South America. तो आपको जो है कमेंट बॉक्स में आंसर देना है और हो सके तो जितनी ज्यादा इंफॉर्मेशन है आप दे सको। ऑस्ट्रेलिया की हाईएस्ट पीक, अफ्रीका की हाईएस्ट पीक, नॉर्थ अमेरिका की, साउथ अमेरिका की कौन कौन सी हाईएस्ट पीक जो है और प्रोमिनेंट पीक जो है आपको यहाँ पे बताना है। आप मुझको फेसबुक और इंस्टाग्राम पे जो है फॉलो कर सकते हो और यहाँ पे जो है आप मुझको अपने डाउट पूछ सकते हो। आप just go to Google Play Store, download the MM Academy app and iOS में भी जो है आप ऐप डाउनलोड कर सकते हो और यहाँ पे जो है आपको क्वालिटी कंटेंट जो है आपको देखने को मिलेगा। आप अगर UPSC, SSC, state public service commission, तो ऑल जो मटेरियल है यहाँ पे, क्वालिटी जो मटेरियल है वो आपको यहाँ पे देखने को मिलने वाला है। ना देखो, रिसेंटली ट्यूसडे को नेपाल और चाइना की गवर्नमेंट ने जो है जॉइंटली उन्होंने अनाउंस किया है कि यहाँ पे जो है जो हाइट जो है highest mountain peak Mount Everest की, उसकी जो है हाइट यहाँ पे रिवाइज जो है कर दी गई है। जो अब नई जो हाइट है वो 8848.86 मीटर है। यहाँ पे करीब 86 सेंटीमीटर्स का जो है ये प्रीवियस मेजरमेंट जो है यहाँ पे देखने को मिल रहा है, मतलब और जो हाइट जो है यहाँ पे देखने को मिल रही है। ये जो है सर्वे ऑफ इंडिया ने जो है 1954 में जो है सर्वे किया था, तब हाइट थी 8848 मीटर, ठीक है ना। यहाँ पे देखो तो ये ज्वाइंटली जो आप देख सकते हो यहाँ पे स्पोक्समैन, स्पोक्समैन है जो चाइना के, और यहाँ पे के पी शर्मा ओली है, ठीक है। के पी शर्मा ओली जो है प्राइम मिनिस्टर है नेपाल के, और विद्या देवी भंडारी जो है वो बेसिकली क्या है, प्रेसिडेंट है, ठीक है। तो प्रेसिडेंट है वो कहाँ के, नेपाल के। नेपाली कैपिटल है काठमांडू। और रिसेंटली अगर मैं बात करूं तो नेपाल में जो है भारत एक अरुण थ्री प्रोजेक्ट चल रहा है नेपाल में, अरुण थ्री हाइड्रो प्रोजेक्ट है ये, जिसमें भारत जो है मदद कर रहा है, ठीक है। तो ये भी जो है आपको ध्यान रखना है। यहाँ पे देखो इस मैप में तो आपको चाइना और नेपाल दिखेगा, और चाइना और नेपाल की बॉर्डर यहाँ से जाती है, ठीक है। तो बेसिकली ये जो बॉर्डर है ये आपको लाइन दिख रही होगी जहां मैं ड्रॉ कर रहा हूँ, तो इसी लाइन पे जो है आपको मिलेगा क्या, माउंट एवरेस्ट, जो चाइना और नेपाल की दोनों बॉर्डर पे है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं थोड़ा जूम इन करता हूँ, ये देखो ये आपको मिलेगा माउंट एवरेस्ट। तो माउंट एवरेस्ट जो है काफी वर्ल्ड की जो है सबसे जो है हाईएस्ट माउंटेन जो है पीक है। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे मीडिया रिपोर्ट, तो यहाँ पे चाइनीज सर्वेयर ये बोलते हैं कि यहाँ पे जो है सिक्स राउंड जो है करीब मेजरमेंट जो है यहाँ पे जो है कंडक्ट किया गया था, और साइंटिफिक रिसर्च जो है यहाँ पे देखने को मिली है माउंट एवरेस्ट पे, ठीक है। उसके बाद जो है यहाँ पे साइंटिफिक जो रिसर्च जो है यहाँ पे करी गई है, और यहाँ पे जो है हाइट जो है जो पीक की आ, मतलब हाइट है वो एक बार नाइनटीन सेवेंटी में और एक बार 2005 में जो है इसको मेजर किया गया था। तो 1975 में जब मेजर किया गया तो 8848.13 मीटर्स है, ठीक है। और यहाँ पे जो है 8844.43 मीटर्स जो है ये 2005 में जो है यहाँ पे जो है इसको रिकॉर्ड किया गया था। वेल, देखो जो ये माउंटेन है माउंट एवरेस्ट, तो ये जो है किस रेंज में आता है ये भी आपको बताना है, ठीक है। और ये यंग फोल्ड माउंटेन जो है उसका ये पार्ट है, तो यंग फोल्ड माउंटेन जो है आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। हिमालयन जो है यंग फोल्ड माउंटेन है, आपने पढ़ा हुआ है ज्योग्राफी में। तिब्बतन लैंग्वेज की बात करूँ तो माउंट एवरेस्ट को जो है माउंट कोमोलंगमा के नाम से जाना जाता है और नेपाल में इसको जो है सागर मठ के नाम से जाना जाता है, ठीक है। तो कई बार ये आता है कि नेपाल में जो है माउंट एवरेस्ट को जो है किस नाम से जाना जाता है, तो सागर मठ के नाम से जाना जाता है। ना देखो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो माउंट एवरेस्ट के काफ़ी डिस्प्यूट भी थे, ठीक है। तो ये देखो ये क्योंकि बॉर्डर पे है, ठीक है ना, और चाइना और नेपाल की बॉर्डर पे ही है, तो यहाँ पे बेसिकली जो है एक डिस्प्यूट खड़ा हो गया था चाइना और नेपाल के बीच में कि ये कौन ओन करता है। तो यहाँ पे जो इस डिस्प्यूट को जो है 1961 में जो है इसको बेसिकली डिस्प्यूट को जो है सॉल्व किया गया था, ठीक है ना। और यहाँ पे जो बाउंड्री लाइन है वो बेसिकली समिट से जो है पास होती है, तो यहाँ पे जो है माउंट एवरेस्ट से जो है ये बॉर्डर जो है पास होती है, ठीक है। तो ये बिल्कुल बॉर्डर पे ही जो है स्थित है। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो एक्यूरेटली मेजरिंग जो है हाइट की माउंट जो कोमोलंगमा है ये हेल्पफुल होती है जो एलिवेशन जो चेंजेस होते हैं उसमें, ठीक है। तो हिमालय के जो एलिवेशन चेंजेस हो रहे हैं तो इसमें जो है ये काफ़ी जो है हेल्पफुल होती है। और यहाँ पे अगर आप देखोगे तो बेसिकली जो चाइनीज एकेडमी ऑफ साइंस है तो उनको भी जो यहाँ पे काफ़ी जो है हेल्प यहाँ पे मिलेगी। यहाँ पे अगर हम बात करें माउंट एवरेस्ट की तो माउंट एवरेस्ट जो है ये जो पीक है हिमालयन माउंटेन रेंज में आपको देखने को मिलेगी। और ये जो है नाइनटीन सेंचुरी में तो बेसिकली इसका जो है नाम जॉर्ज एवरेस्ट के नाम पे जो है रखा गया था। तो ये जो है फॉर्मर सर्वेयर थे, सर्वेयर जनरल ऑफ इंडिया में, ठीक है। तो तिब्बतन जो नेम है ये बेसिकली जो है चोमोलुंगमा तो इसका नाम है, जिसका मतलब होता है तो mother of goddess of world. तो mother of goddess of world जो है ये बेसिकली इसका जो है तिब्बतन नेम है और इसका जो है मीनिंग ये होता है। और नेपाली अगर आप लैंग्वेज देखोगे तो उसमें जो है सागर मठ को जो है काफ़ी जो है वेरियस मीनिंग्स जो है आपको देखने को मिलने वाले हैं। वेल, देखो यहाँ पे अब सबसे बड़ा एक कंसर्न है कि नेपाल एक बॉर्डरिंग कंट्री है जो चाइना और इंडिया के बीच में जो है आता है, ठीक है। नेपाल जो है भारत के साथ भी अपनी बॉर्डर शेयर करता है, चाइना के साथ भी करता है। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि जब पहला सर्वे हुआ था तब जो है नेपाल ने इंडिया की जो है हेल्प ली थी, तो इंडिया ने जो है सर्वे किया हुआ था। लेकिन अभी प्रेजेंट में जो है चाइना ने हेल्प किया है, तो चाइना और नेपाल ने मिलकर जो है यहाँ पे बेसिकली जो है ये सर्वे किया हुआ है। तो इंडिया जो है इसके आउटसाइड है, ठीक है। तो इंडिया को जो है नेपाल ने कुछ भी आ, मतलब नहीं बात करें। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो नेपाल जो एक बॉर्डरिंग स्टेट है, ठीक है, बॉर्डरिंग कंट्री है जो चाइना और इंडिया के बीच में आता है। वेल, लेकिन जब पहला सर्वे हुआ था तो इंडिया ने किया था, लेकिन अभी का जो सर्वे हुआ है उसमें नेपाल और चाइना ने जो है किया हुआ है। तो कहीं यहाँ पे जो है आपको मिलेगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो कहीं यहाँ पे जो है आपको माउंट एवरेस्ट जो है देखने को मिलने वाला है, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखो जो मतलब जो देश जो यहाँ पे हेल्प कर रहा है, ठीक है, तो नेपाल जो है हो सकता है आगे चल के चाइना के साथ ट्रीटी साइन कर ले डिफेंस की, या कुछ भी पैक्ट जो है यहाँ पे साइन हो सकता है। तो इससे जो है भारत को जो है काफी इंपैक्ट पड़ेगा, क्योंकि नेपाल में जो है काफी ट्रेड है भारत का, ठीक है। ऐसा नहीं कि भारत का जो है नेपाल में ट्रेड नहीं है, नेपाल में जो है भारत का काफी ट्रेड है। तो यहाँ पे जो है इंडिया को जो है काफी जो है यहाँ पे प्रॉब्लम होने वाली है। तो यहाँ पे जो है आगे चल के देखेंगे कि क्या ट्रीटीज जो है साइन हो सकती हैं या हो सकता है कि नहीं भी हो सकती है। लेकिन यहाँ का जो सर्वे हुआ है उसमें जो है इंडिया को आउटसाइड रखा गया है, ठीक है। तो ये सर्वे जो है नेपाल और चाइना ने जो है अनाउंस किया हुआ है। तो ना वापस आते हैं हम अपने क्वेश्चन पे कि माउंट किलिमंजारो जो है हाईएस्ट माउंटेन पीक है। तो हाईएस्ट माउंटेन पीक है ये अफ्रीका में और ये तंजानिया में आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो तंजानिया में बेसिकली जो है ये आपको देखने को मिलने वाला है। तो माउंट किलिमंजारो है हाईएस्ट माउंटेन पीक अफ्रीका में और तंजानिया में जो है ये आपको देखने को मिलेगा। कमेंट बॉक्स में बताओ Australia, North America, South America की जो है कौन सी प्रोमिनेंट पीक है। तो ये था एंड इस वीडियो का, और उम्मीद करता हूं कि आपको यहाँ पे बहुत कुछ जानने को मिला होगा। So God bless you, good bye, see you in the next videos of MM Academy. Till then take care.